তো এই জগতের আসক্তি তো খুব খারাপ। আপনি अगर आसक्ति থাকবে নিজের বাড়ি প্রতি, आपकी अगर इस जगत में आसक्ति क्या बड़ी खराब होती है। अगर आप आसक्त होंगे अपने घर के प्रति, स्वाभाविक है होना, अपने घर में कुछ भी होता है तो आदमी आसक्त हो जाता है, स्वाभाविक है। लेकिन आप आसक्त हो जाएंगे तो फिर आपको घर के आसपास क्या बनना पड़ेगा? सांप बनना पड़ेगा। क्या बनना पड़ेगा? आप घर की रक्षा करना चाहते हैं तो क्या बन जाएंगे? सांप बन जाएंगे। आप कुत्ता बन सकते हैं। तो इस जगत में भौतिक आसक्तियां क्या करती हैं? बंधन का कारण बनती हैं। इसलिए अर्जुन भगवत गीता के में युद्ध करने से भगवान को बोल रहे नहीं मैं युद्ध नहीं करूंगा, क्योंकि उनको डर है कि युद्ध करने के चक्कर में राज्य से मैं आसक्त हो जाऊंगा, बहुत लोग की हत्या कर दूंगा, अपने लाभ के लिए मैं दूसरों की हानि कर सकता हूँ। इसलिए बहुत भयभीत थे कि मैं अपने राज्य के लिए हो सकता है तो आदमी को मार दूं अपने लोभ के लिए। स्वाभाविक है इस दुनिया में आदमी अपने भले के लिए दूसरे का बुरा। आप जा रहे हैं ट्रेन से, आपको भी सीट चाहिए, दूसरे आदमी को भी सीट चाहिए, तो अब एक ही सीट है, आप और आप चाहते हैं आपका बेटा बैठे, बेटा भी स्टेशन से चढ़ेगा, तो आप उसको ब्लॉक करके रखते हैं। वो बोलता है नहीं हमको बैठने दो, वो मैचिदा में चढ़ने वाला है और पांचकुड़ा स्टेशन आया है, आप सामान रख रखे, बोला मुझे बैठने दो, बोला नहीं नहीं है आदमी है। बोलता है आदमी कहाँ है, बैठना चाहता है उधर, आप छोड़ना नहीं चाहते, छोड़ देना चाहिए कि बिठा देना चाहिए उसको? हाँ, आपका बेटा किधर बैठेगा? वो खड़ा रहेगा तो आपको कष्ट होगा, क्या करे, बेटे को बिठाए कि उसको बिठाए? हाँ, बड़ा मुश्किल है। बड़ा क्या है, बेटा पाँच मिनट बाद आने वाला, दस मिनट बाद, समझ रहे? तो नियम के अनुसार तो उसको भी सीट देना चाहिए क्योंकि पहले आया, लेकिन हम देना चाहते। अपने बच्चे का रक्षा करना भी जरूरी है।
तो इस दुनिया में क्योंकि <coughs> सब चीज क्या है, सीमित है। इस जगत में पैसे क्या है, सीमित है, जगह क्या है, सीमित है। तो इसके कारण न चाहते हुए भी झगड़ा होगा ही, आप चाहे या न चाहे। अब कोई लड़का कोई लड़की को पसंद कर लिया, कोई दूसरा आदमी भी उसको पसंद कर लिया, अब झगड़ा तो होगा ही, समझ रहे? वो बोले हम इससे शादी करेगा, वो बोले हम इससे शादी करेगा। अब दो आदमी थोड़ा ना शादी कर सकता है, समझ रहे आप? तो क्या होने की संभावना है? झगड़ा होने की संभावना है। तो इस जगत में भौतिक आसक्तियां जाने अनजाने में कष्ट का कारण बनती है। आप चाहे ना चाहे, आपको एटलीस्ट आप भगवान के नियम पालन करेंगे तो कम कष्ट होगा, और नियम नहीं पालन करेंगे तो फिर तो, तो फिर आपका पास, आपके पास दो बीघा जमीन है, आपके चार बेटे हैं, आप आधा आधा बीघा सबको दे सकते। अब लेकिन एक बेटा बोलेगा नहीं हम सब लेगा, हम एक बीघा लेगा, बाकी तुम लोग एक तिहाई लेगा, तो फिर क्या होगा? अब आधा आधा लेने में भी बात आई तो कोई बोलेगा हम आगे वाला लेगा, वो बोले हम, हम, हम आगे वाला लेगा। समझ रहे कैसे डिवाइड करें, समझ रहे? तो इस जगत में चीजें जो है क्योंकि सीमित होती है, वो एक झम-, झमेला है, और दूसरा है हमारी अंदर वासनाएं असीमित है, तो झमेला होना तो ऑलमोस्ट क्या है, अनिवार्य है। तो भौतिक आसक्ति क्या है, कभी ना कभी कष्ट देगी, इसलिए भौतिक आसक्ति को छोड़ना भी बहुत मुश्किल है। इसलिए भगवान गीता में बोलते हैं कि आसक्ति करनी है तो मुझसे करो, इसे करो, मेरे में आसक्त हो जाओगे, मय्यासक्त मन पार्थ, तो फिर जीवन में कोई कष्ट, क्योंकि भगवान क्या है, सीमित है। भगवान क्या सीमित है? भगवान अनंत है। आपको भी खुश कर सकते हैं, दूसरे को भी खुश कर सकते हैं। दुनिया की चीजें सीमित है। एक व्यक्ति एक आदमी को समय दे सकता है, दो आदमी को दे सकता है, दस आदमी को, सबको तो नहीं दे सकता है। बोला गया एक अनार सौ बीमार, समझ रहे? तो इसलिए जगत में बुद्धिमान व्यक्ति किससे प्रेम करना चाहेंगे? भगवान से। मय्यासक्त मनः पार्थ। तो जो बुद्धिमान व्यक्ति है वो भगवान में मन लगाए, लेकिन भगवान में मन लगता नहीं है। मन किस में लगता है? भौतिक चीजों में। हमारे जन्मों के पर, पूर्व जन्मों के पापों के कारण क्या किस में मन लगता है? भौतिक चीजों। भगवान में मन लगता है नहीं।
जब विभीषण <coughs> रावण को समझा रहे हैं कि भैया आप सीता को छोड़ दीजिए, राम जी आपको मा-, माफ कर देंगे, आप सुखी से रहेंगे। लेकिन हनुमान, विभीषण को, रावण को अच्छी बात क्या रे, मेरे को ज्यादा सिखाए, मेरे को सिखाए, एक लात मार दिया उसको, आ गया यहां से। फिर भी वो चरण पकड़ के बोला भैया भैया प्लीज मेरे खातिर आप झगड़िए मत, मैं जानता हूं राम के प्रभाव को। लेकिन ऐसी आसक्ति थी रावण की, मान ही नहीं रहा था। रे तो अब मान ही नहीं रहा वो, उसको बहुत समझाया लेकिन उसको ठोकर मार दी। तो फिर वो विवश होकर राम जी के पास तो मन में स्मरण कर रहा है कि राम जी मुझे जरूर शरण देंगे। उसने अहल्या का उद्धार कर दिया, ऋषि पत्नी अहल्या का उन्होंने क्या किया, बहुत पाप की थी फिर भी उसका उद्धार कर दिया। तो भगवान राम मेरा भी उद्धार करेंगे। उधर जाते हैं, शरणागत कर देते हैं, सुग्रीव को इन्फॉर्म करते हैं मैं राम जी से मिलना चाहता हूँ। सुग्रीव राम के पास जाते हैं, बोलते हैं भगवान रावण का भाई आया है, क्या करना चाहिए? तो भगवान बड़े अद्भुत है, सुग्रीव को बोलते तुम बताओ क्या करना चाहिए, तुम बताओ। वो तो परम पुरुषोत्तम भगवान है, लेकिन कितना सम्मान करते हैं। सुग्रीव से पूछे तुम बताओ क्या करना चाहिए। सुग्रीव बोलता है वो तो उसके अंदर तो रावण का खून है, उसको मेरे को लगता है वो हम लोग का क्या कहते हैं सीक्रेट जासूस है, क्या है वो, सब पता वता करने आया है, नाटक कर रहा है, समझ रहे, इसीलिए मेरे को लग रहा है उसको मार देना चाहिए। तो राम जी बोलते हैं देखो वो मेरे अंदर सेवा करने की भाव से आया है और मेरे अंदर सेवा करने का भाव उसी के अंदर आ सकता है। मेरा भजन, वो मेरा स्मरण करना चाहता है, मेरा भजन करना, मेरे भजन का भाव उसी के हृदय में उदित हो सकता है जिसके हृदय में पाप नहीं है। जिसका हृदय में पाप होगा उसको मेरे भजन में रुचि आएगी नहीं। इसलिए जीवन में भगवान के नाम में तभी रुचि आएगी जब पाप करने की रुचि, नहीं तो तुरंत जप में क्या आएगी, नींद आएगी। जप में रुचि तभी आ सकती है, भक्ति में रुचि तभी आएगी कथा सुनने में जब पाप थोड़े खत्म हो जाएंगे। <coughs> तो और पाप खत्म, पाप तो हमने बहुत किए हैं। <coughs> तो भगवान में आसक्ति है नहीं। आसक्ति कब आएगी? जब पाप खत्म होंगे। कब आएगी भगवान में आसक्ति? जब पाप खत्म हो। समझ रहे? पाप खत्म होगा तब नाम में रुचि आएगी। समझ रहे? और नाम में रुचि आएगी तो पाप खत्म होगा। समझ रहे आप? पाप खत्म होगा तो नामों में रुचि आएगी और नाम में रुचि आएगी तो पाप। अब क्या करें? नाम में रुचि है नहीं तो पाप खत्म ही नहीं होगा, नाम कर ही नहीं पाएंगे। आप समझ रहे हैं? नाम में रुचि आ गई तो पाप खत्म हो जाएगा, लेकिन नाम में रुचि है ही नहीं। क्यों? पहले पहले के पाप है, पहले के पाप के कारण नाम कर नहीं पाएंगे, और नाम करेंगे तभी पाप खत्म होगा, लेकिन पहले के पाप का नाम होगा ही नहीं, तो अब क्या करेंगे? कुछ हो ही नहीं सकता। समझ रहे हैं आप? पहले के पापों के कारण आपका नाम में मन ही नहीं लगेगा। समझ रहे हैं? नाम कर लेंगे सब ठीक हो जाएगा, लेकिन नाम होगा ही नहीं ना, नाम होगा ही नहीं। क्लास में बैठ ही नहीं पाएंगे, पांच मिनट बाद मन करेगा भागो, दो मिनट बाद मन करेगा कुछ और कर लेते। तो इसीलिए समझना चाहिए हम लोग साधक हैं। क्या है? साधक को समझना चाहिए कि हमें रुचि नहीं आने वाली है तुरंत, हमें रुचि, इसलिए जप करना मतलब क्या करना पड़ेगा? संघर्ष करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? बैठेंगे, मन बोलेगा चलो उधर, समझ रहे हैं? वो तुरंत उठा देगा और उठा के माला करते करते मोबाइल देखने लगेंगे। अरे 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 बहुत अच्छा ऑफर आया है, राम राम। तो आप देखेंगे जब नाम में रुचि नहीं, पाप है पहले के, तो नाम में रुचि आएगी नहीं, तुरंत मन इधर उधर। इसलिए क्या करना पड़ेगा? भक्तों के संग में जप करना पड़ेगा जिनके अंदर रुचि है, तो फिर वो लोग कर रहे हैं तो हम भी करेंगे। समझ रहे हैं? तो इसलिए जप क्या है, क्या रहेगा जब तक काफी शुद्ध नहीं होंगे, जप क्या होने वाला है? संघर्ष। क्या होने वाला है? महाभारत युद्ध से भी ज्यादा खतरनाक युद्ध है, क्योंकि नींद आएगी। इसलिए भक्तिविनोद ठाकुर बोलते हैं क्या क्या प्रॉब्लम्स आएंगे, शत्रु आएंगे, एक लय क्या आएगी? जैसे जप करने बैठेंगे ऐसा जबरदस्त नींद आएगा, हाय। और बाहर निकलेंगे एकदम फ्रेश, हाँ अब अब कोई नींद नहीं आ रही, समझ रहे? क्योंकि भक्त, भक्त बात करने आया, नींद आ रही, ओ, ओ आज कुकिंग में क्या करना, हाँ ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, उसमें थोड़ी भी नींद नहीं आएगी। है तो जी प्रोग्राम में जाना, हाँ ऐसे ऐसे करेंगे, ऐसे टोटो बुक कर लेंगे, उसमें थोड़ी भी नींद नहीं आएगी। जैसे अरे फिर वो चला गया, बता दिया उसको, अरे कुछ लोग तो खराटा लेने लगते हैं जब कहीं कहीं जूम Japa में देखता है उसका आवाज आने लगता है। <laughs> तो हमें समझना पड़ेगा जब तक हम शुद्ध नहीं होंगे नामों में रुचि आने वाले नहीं है। इसीलिए भक्तों के संग में जो जिनके अंदर रुचि है उनके साथ बैठ के जप करना चाहिए, ये एक तरीका है। दूसरा है संघर्ष करना पड़ेगा, मन नहीं भी लगे तो लगाना लगेगा। संकल्प लेना चाहिए क्या पांच मंत्रों तक मैं क्या करूंगा, जप करूंगा, इधर उधर नहीं देना। मन को बहुत बड़ा संकल्प नहीं देना चाहिए कि अब दो घंटे तक मैं जप करूंगा, दो मिनट में भाग जाएगा कहीं, समझ रहे हैं? ठीक है, दो मिनट के लिए मैं नहीं हिलूंगा, एटलीस्ट ये मंत्र अच्छे से करूंगा, Hare Krishna Hare Krishna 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 हरे हरे राम हरे राम राम राम, Hare Krishna Hare Krishna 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, Hare Krishna Hare Krishna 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम। तो इस प्रकार से थोड़ा कि अभी दो मिनट अच्छे से करेंगे, दस मंत्र अच्छे करेंगे, एक मंत्र अच्छा करेंगे, तो धीरे धीरे एक मंत्र अच्छा करेंगे तो टेस्ट आएगा, अच्छे से जब करेंगे शुद्ध होंगे तो और टेस्ट आएगा। धीरे धीरे ऐसे प्रयास करना चाहिए। दूसरा है उसके बाद भी कभी कभी मन नहीं लगेगा, बहुत पहले के पापों के कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होगी, कभी कभी उल्टे पुल्टे विचार आएंगे, काम वासना के, क्रोध वासना के, किसी, किसी ने हमारा किसी को सो बुरा किया था उसके, उसके बारे में गलत विचार आएंगे। तो क्या करना चाहिए, समझना चाहिए पहले के बहुत ज़्यादा पाप है, तो क्या करना चाहिए। इसीलिए हम लोग श्री चैतन्य महाप्रभु का स्मरण करते हैं। किसका स्मरण करते हैं? चैतन्य महाप्रभु देखिए ये तो बहुत पापी है, इस कलयुग के लोग का तो भगवान में रुचि आएगा नहीं, समझ रहे, बहुत पाप की इनको तो रुचि आएगी नहीं। तो चैतन्य महाप्रभु ने बोला ठीक है, मैं अपराध ये सब का पाप का झंझट हटा, ओ नाम अपराधे विचार तो। <coughs> तो श्री चैतन्य महाप्रभु का स्मरण करेगा, आपको नींद आ रही है, नहीं मन लग रहा है, तो आप बोलिए गौरांगा। <coughs> तो आप चैतन्य महाप्रभु का स्मरण करेंगे तो अपने आप मन क्या होगा, उनका इसमें हे महाप्रभु मैं इतना पापू हूँ, आपने इतना सुंदर उपहार लेके गोलोक से आए, फिर भी मेरी रुचि नहीं लगती। नाम नाम अकारी बहुधा आपने सब शक्ति डाल दी है, फिर भी मैं कैसा दुर्भाग्य व्यक्ति हूँ कि मुझे नामों में रुचि, हे महाप्रभु मेरी मदद करे गौरांगा। तो फिर आप देखेंगे फिर से आपका मन। तो इस प्रकार से Japa मतलब संघर्ष करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? तो कार्तिक महीना बहुत ही अच्छा समय है, आइए हम संघर्ष करें, कम से कम अच्छे तरीके से सोलह माला करनी चाहिए। एक स्थान पे बैठकर संभव हो या प्रयास करना चाहिए जोर जोर से, Hare Krishna Hare Krishna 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 हरे राम हरे राम राम राम। श्री हरि राम प्रभु की।